आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे from the chapter the lost spring. तो हमारे यहाँ पे क्वेश्चन है why should child labour be eliminated and how. तो यहाँ पूछा गया कि child labour मतलब छोटे बच्चों से काम करवाना, उनसे लेबर का काम करवाना एलिमिनेट क्यों होना चाहिए और कैसे। तो हमारा आंसर है कि जो child labour है उसको कम्प्लीटली एलिमिनेट करा देना चाहिए, क्योंकि वो एक बच्चे से उसका चाइल्डहुड छीनता है। पहली बात कि उसका बचपन उसके हाथ से चला जाता है और एलिमेंट्री एजुकेशन उस बच्चे को नहीं मिल पाती। साथ के साथ जो चाइल्ड लेबरर्स होते हैं वो चीप होते हैं, मतलब उनको सस्ते में लोग काम करवा लेते हैं और कॉन्सिक्वेंटली उसको बहुत ज़्यादा बच्चों को हैजर्डस और डेंजरस एम्प्लॉयमेंट मिलती है जो उसकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है और बहुत ही ख़तरनाक है। वो बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल हो जाते हैं मेंटल और फिजिकल इलनेस के साथ, मतलब वो बहुत ही ज़्यादा प्रोन हो जाते हैं कि उनके लिए मेंटल और फिजिकल इलनेस आना उन्हें बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है और उनको ये प्रॉब्लम कर्ब करनी होती है, मतलब इस प्रॉब्लम को अवॉइड करना होता है। इस वजह से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनके लिए एजुकेशन एक्सेसिबल बनाया जाए, कि उनको ईजीली अवेलेबल हो जाए कि वो एजुकेट कर सके अपने आप को। और उसके अलावा जो पेरेंट्स हैं उनको भी ये कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में पता होना चाहिए कि अगर वो अपने बच्चों से काम करवाएंगे हार्मफुल एनवायरनमेंट्स में तो उनकी हेल्थ को किस तरह से इफेक्ट पड़ सकता है। It is also important to make the public aware of the fact that child labour is a criminal offence and punish and is punishable under law. कि साथ के साथ पब्लिक को पता होना चाहिए कि child labour एक क्रिमिनल ऑफेंस है और तुम जेल जा सकते हो for that. The government must ensure stricter labour laws and that the offenders are punished. जो गवर्नमेंट है उसको स्ट्रिक्टर लेबर लॉज बनानी चाहिए और जो ऑफेंडर्स हैं उनको एक्चुअल पनिशमेंट मिलनी चाहिए। So this is the answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।